अरहर की दाल को तुआर भी कहा जाता है।
अरहर की अधिक उपज देने वाली व कम समय में पकने वाली विभिन्न जातियों में से किसी एक उपयुक्त जाति का चुनाव कर बुवाई की जा सकती है। अरहर की फसल की ये जातियां 120 से 160 दिनों में पककर तैयार हो जाती हैं।
इसी कारण से अरहर को बहुफसली फसल चक्रों में गेहूं तथा अन्य फसलों के साथ उगाया जाता है। भारत में अरहर की खेती तीन हजार वर्ष पूर्व से होती आ रही है। यह बहुधा वर्षा ऋतु के आरंभ में और खरीफ की फसलों के साथ मिलाकर बोई जाती है। वर्षा के अंत में ये फसलें पक जाती है और काट ली जाती हैं। इसके बाद जाड़े में अरहर बढ़कर खेत को पूर्णतया भर लेती है तथा रबी की फसलों के साथ मार्च के महीने में तैयार हो जाती है।
पकने पर इसकी फसल काटकर दाने झाड़ लिए जाते हैं। अन्य फसलों के साथ मिलाकर इसका बीज केवल दो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से डाला जाता है।
अरहर को वर्षा के पहले दो महीनों में यदि निकाई व गोड़ाई दो तीन बार मिल जाए तो इसका पौधा बहुत बढ़ता है और पैदावार भी लगभग दूनी हो जाती है।
चने की तरह इसकी जड़ों में भी हवा से खाद नाइट्रोजन इकट्ठा करने की क्षमता होती है। अरहर बोने से खेतों की उर्वरा शक्ति बढ़ती है और इसे स्वयं खाद की आवश्यकता नहीं होती। इसको पानी की भी अधिक आवश्यकता नहीं होती।
जब धान इत्यादि पानी की कमी से मर तथा मुरझा जाते हैं तब भी अरहर खेत में हरी खड़ी रहती है।
कमजोर अरहर की फसल पर पाले का असर कभी कभी हो जाता है, परंतु अच्छी फसल पर, जो बरसात में गोड़ाई के कारण मोटी हो गई है, पाले का भी असर बहुत कम या नहीं होता। हल्की दोमट अथवा मध्यम भारी प्रचुर स्फुर वाली भूमि, जिसमें समुचित पानी निकासी हो, अरहर बोने के लिए उपयुक्त है। खेत को दो या तीन बाद हल या बखर चलाकर तैयार करना चाहिए। खेत खरपतवार से मुक्त हो तथा उसमें जल निकासी की उचित व्यवस्था की जावे।
हमारे चैनल ji kisan को सब्सक्राइब करें, शेयर करें।